Welcome welcome Ruby के किचन में welcome. मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आज आप लोग की फरमाइश पर हम झटपट मज़ेदार से cake doughnuts बनाते हैं, वो भी मेरे स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं। बराबर में ये बेल का जो आइकॉन है उसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी। वीडियोस अच्छी लगे थम्स अप दें।
देखिए हमारे पास यहाँ एक बोल है, बड़े सिंपल वे में बनाएंगे और झटपट बनाएंगे। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून तेल। किसी भी किस्म का आप कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, सिर्फ सरसों वगैरह का तेल ना लें। इससे क्या होता है कि स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं चाहिए, बस ऐसा तेल हो जिसमें कोई ख़ास उसकी खुशबू ना हो। अब उसमें हम डालेंगे एक अंडा जो कि रूम टेम्परेचर हो, और यहाँ हमारे पास है 2 टेबलस्पून दही, ये डाल देंगे। ना खट्टी होनी चाहिए ना मीठी, नॉर्मल किस्म के जो दही होता है ना वैसे। तो ये 2 टेबलस्पून दही चला गया। अब इसको हम विस्क करेंगे। वैसे तो बहुत बटर वगैरह डल सकता है डोनट्स वगैरह में, लेकिन मैंने ऐसी रेसिपी क्रिएट की है जिसमें कम से कम इंग्रेडिएंट हो और मिनिमम बजट में हो और ज़बरदस्त हो। ये बस हमने हल्का फुल्का सा मिला दिया। अब इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप शक्कर। ये पाउडर नहीं है, हमारी ग्रेन्युलेटेड ही है, लेकिन थोड़ी हमारी बारीक होती है। जो भी आपकी शक्कर हो उसको आप मिला लें। ये इतने जल्दी बन जाते हैं और ऐसे फैंसी शैंसी लगते हैं। अच्छा, और cake doughnut का भी मैंने इंतखाब क्यों किया पता है? इसकी 2-3 रीजंस है। एक तो ये कि मज़े के बहुत होते हैं, नंबर 2 उसकी शेल्फ लाइफ थोड़ी सी ज़्यादा होती है, नंबर 3 अक्सर लोग ईस्ट से थोड़ा सा घबराते हैं, तो इसमें ईस्ट भी नहीं पड़ता है। तो चले बस ये देखें हमने मिला लिया अच्छे से। अब इसके अंदर हम डालेंगे, ये देखें हमारे पास है मैदा 1 कप और 4 टेबलस्पून है। ये ने 1.25 कप है, भर भर के नहीं है, काट के है, लेवल्ड है। तो चले इसको डालते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा हिलाते रहेंगे। साथ ही यहाँ देखें हमारे पास 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर है, बेकिंग सोडा नहीं बेकिंग पाउडर, ये डाल देंगे, हिलाते जाएंगे।
चलें, अब विस्क का काम ख़त्म हो गया, विस्क हटा देते हैं हम। अब चम्मच ले लेते हैं और इसको सारा डाल देते हैं। और यहाँ हम डालेंगे 1/4 टीस्पून वनीला, अगर आपके पास है तो डाल दें, नहीं है तो नो प्रॉब्लम। और यहाँ हमारे पास है जायफल। cake doughnut में जायफल का टेस्ट बड़ा अच्छा लगता है, तो ये डालेंगे। चलें, अब इसमें हम डालेंगे बिल्कुल चुटकी भर नमक। नमक इसलिए डालते हैं कि थोड़ा इन्हेंस होता है फ्लेवर और मीठा अच्छा लगने लग जाता है। तो चलें अब इसको मिला लेंगे। देखिए बिल्कुल आटे की तरह हो गया है, जैसे आटा हमें गूंदना होता है एग्जैक्टली इसी तरह हो गया। अच्छा, इसको आप बनाकर अगले रोज़ भी रख सकते हैं, आधा घंटा पहले भी बना के रख सकते हैं। अगर बना के जैसे अगले दिन बना के रख देना है ना कि रात को किया है सुबह बनाना है, तो फ्रिज में रख दें। तो ये देखिए कितना अच्छा सा हो गया। तो बस इसको अब हम थोड़ी देर के लिए चाहे तो फ्रिज में रख लें, चाहे तो बाहर रख लें, इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट देंगे हम, 10 मिनट के आसपास मिनिमम, और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको 10-12 घंटे भी रख सकते हैं। तो चलें इसको हम कवर कर लेते हैं। ये रेस्ट करेगा जब तक हम ज़बरदस्त सा इसका ग्लेज बना लेंगे। देखिए हमारे पास यहाँ 3 बोल है और तीनों में आधा आधा कप पाउडर शुगर है। 3 तरह की बना रहे हैं और सबसे पहले हम बनाएंगे चॉकलेट। चॉकलेट तो Zoey को इतना पसंद है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि 2 टेबलस्पून कोको पाउडर लेंगे और इसी तरह दूसरा भी ले लेंगे। चलें तो अब हम इसमें दूध डालना शुरू करते हैं। तो देखिए हमारे पास यहाँ रेगुलर मिल्क है, तो टेबल स्पून भर के इसमें हम डाल देंगे। ये हमारा एक चला गया और अब दूसरा डालेंगे। तो चले इसे मिला लेते हैं। अभी जैसा बताया ना मेजरमेंट के हिसाब से इतना ही डालिएगा, क्योंकि बड़ी थिन लाइन होती है पतला हो जाने में और गाढ़ा रहने में। वैसे मैं बताऊंगी कंसिस्टेंसी कैसी चाहिए। तो चले अब इसको हम मिलाते हैं।
ये जब कोको पाउडर वाली जब बनाते हैं ना, चॉकलेट वाली, तो ये पाउडर जो है वो बड़ा हल्का होता है ना, तो मिलने में भी टाइम लगता है। तो मुझे हमेशा बड़ा फ़नी लगता है कि कोई जो ऐसा होता है ना, मिल घुलता नहीं है जल्दी, लेकिन जब मिल जाता है तो बड़े प्यार से मिल जाता है। <laughs> तो ये एक कैरेक्टर लगता है। तो ये देखिए कि हमेशा आप कहते हैं ना चॉकलेट नहीं है हमारे पास, चॉकलेट बगैर बताएं, तो इसीलिए मैंने कोको पाउडर से बनाया। और ये देखिए कंसिस्टेंसी कैसी है, ये यूँ एकदम गिर रही है, ये देखें इस तरह से। तो चलें अब कौन सा बनाएं बताएं, पिंक बनाएं कि White बनाएं? तो चले White पहले बना लेते हैं। तो ये देखें इसके लिए भी हाफ कप शक्कर है, पाउडर शुगर, इसमें 1 टेबलस्पून दूध डाल देंगे। चलें अब इसको मिला लेंगे। अगर आपके पास पाउडर शुगर ना हो तो आपके घर में जो भी शुगर होती है ना, उसको आप थोड़ा सा ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर लें और उसको छान लें, तो अच्छी सी बन जाएगी आपकी पाउडर शुगर। देखिए इसमें कोको पाउडर नहीं डाला था, तब इसमें हमने दूध जो है उसकी क्वांटिटी आधी रखी है। देखिए ये भी अच्छा सा हो गया। और अब पिंक बनाते हैं। पिंक बनाने के लिए हमें रेड की ज़रूरत होगी, तो हम सबसे पहले इसमें रेड कलर थोड़ा डालेंगे तो वो पिंक बन जाएगा। तो एक चुटकी लेनी है, 1/8 टीस्पून से भी मतलब कम। अब चुटकी का चम्मच बनाया होता तो अच्छा था, <laughs> 1/8 टीस्पून का तो बनाया है, लेकिन हमें तो उससे भी कम चाहिए ना। चले इसमें भी अब हम 1 टेबलस्पून दूध डाल देंगे। चले इसको भी मिला लेंगे। अब आप चाहें तो डार्क पिंक कर लें, लाइट पिंक कर लें, आपकी मर्जी है। आहा हा, क्या कलर लग रहा है, पिंक एंड पीच के बीच का लग रहा है ना। मेरा हमेशा लिक्विड कलर मैं डालती हूँ पिंक, इस मरतबा जो मेरा लिक्विड कलर आया ना तो वो पर्पलिश शेड पे जा रहा है, तो मैंने सोचा ये पाउडर क्या बुरा है बेचारा हमारा। <laughs> देखिए ये भी अच्छा सा हो गया, ये देखें। और अब इसको हम थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। अच्छा ये डोनट की खूबी क्या है, सबसे बेस्ट बात क्या है पता है, इसको अगर हम जिपलॉक बैग में या किसी कंटेनर में फ्रिज में भी रख देंगे ना, एक हफ्ते बाद खाएंगे तब भी मज़ेदार लगेंगे। इसी तरह से रूम टेम्परेचर पे आ जाए फिर खा लें, बड़ा ज़बरदस्त से लगेंगे। चले इसको अब हम कवर करते हैं। चले ये अच्छे से हो गया। और अब चलते हैं आटे की तरफ कि कैसा लग रहा है हमारा आटा।
अच्छा देखिए काफ़ी, ये देखें फर्म सा हो गया है। और अब हम क्या करेंगे, इस पे थोड़ा सा आटा छिड़क लेंगे, हल्का सा, ताकि निकालने में इजी रहे। और जहाँ बेलना है वहाँ थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे। चलो ये देखिए अच्छा सा हमारा डो हो गया है। तो अब इसको हम टुगेदर करेंगे। अब बस रोटी की तरह बेल लेना है, लेकिन मोटी रोटी। चलो बेल लेते हैं। तो बस इतनी मोटी रखेंगे हम। ये अच्छी सी हमारी मोटी सी रोटी हो गई है, 1/4 इंच से थोड़ी सी ज़्यादा। और यहाँ देखें हमारे पास फ्राई पैन में तेल है, तो उसका हम चूल्हा ऑन कर देते हैं। किसी भी किस्म का आप तेल ले सकते हैं जिसमें मतलब जैसे सरसों का तेल वगैरह ना हो, कनोला, वेजिटेबल, किसी भी किस्म का ऑयल हो जिसमें ख़ुद की इतनी ज़्यादा खुशबू ना हो, नेचुरल सा हो। तो चलें ये मीडियम हाई पे इस वक्त हमने रखा है। देखिए हमारे पास यहाँ कुकी कटर है, एक बड़ा और एक छोटा। तो अगर आपके पास है तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज़ देखिए मेरे पास ये एक बड़ा ढक्कन है किसी भी चीज़ का, जार वगैरह का, और एक मैंने छोटा ले लिया है। तो ये सेम इसी तरह हो गया है। मैं दोनों तरह से आपको काट के बता दूंगी, आपके पास जो हो, आपको जो दिल हो वो आप यूज़ करें। चलें तो ये हम डिप करेंगे फ्लावर में अपने और इस तरह से काट लेंगे। और ये एक इस तरह से कर लेंगे। देखिए ये ढक्कन से इसको भी डिप किया इस तरह से। अब ये जो है छोटा वाला इसके अंदर डालेंगे। अब ये ढक्कन से अब ये आटा हटा लेंगे आसपास से। तो बस अब क्या है कि यहाँ हम थोड़ा सा आटा छिड़केंगे और इस पर थोड़ा सा ये रख लेंगे जब तक कि हमारे सारे ना हो जाए। तो बस अब इसको टुगेदर करेंगे और दोबारा रोटी बेल लेंगे और सेम इसी तरह काटते रहेंगे, है ना, इजी।
तो बस इसी तरह देखिए पाइनएप्पल की स्लाइसेस लग रही है ना। <laughs> तो बस इसी तरह रखते जाएंगे। डोनट्स बेसिकली हर एक को बहुत ज़्यादा पसंद है और बाहर महंगे भी बहुत होते हैं। ये देखा आपने कितने इजीली बन रहे हैं और इतने सस्ते हैं और आप अपनी मर्ज़ी से गर्मा गर्म बना के खा सकते हैं। और ये cake doughnut तो ऐसा है कि जब बासी भी हो जाएंगे तब भी बड़े मज़े के लगेंगे। तो चले अब इसको भी काटते हैं। बस ये हमारा आखिरी रह गया। बस ये खुद ही डोनट बन गया। और अब इसको तो ये सारे डोनट्स बन गए हमारे। देखिए आप तेल चेक करते हैं, वही हमने रखा था मीडियम हाई पे, तीली डाल के देखते हैं। और ये देखिए बबल जो है वो अच्छे से आना शुरू हो गए, बहुत स्लो स्लो नहीं, थोड़े से ज़्यादा। तब इसका मतलब तेल रेडी है। और हाथ रखें तो हीट आ रही है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो चले डालते हैं अपने डोनट्स। बस 3 डालेंगे क्योंकि फूलेंगे भी इसमें। जब नीचे से गोल्डन दिखेगा कलर तब हम इसको पलट देंगे। ये देखिए एजेस जो है ना वो गोल्डन हो रहे हैं, तो इसको पलट देते हैं आप। ये वाला हमने लास्ट डाला था तो इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा। चल इसको भी पलट देते हैं। देखिए स्पेस है तो क्या वो एंजॉय कर रहे हैं, घूम रहे फिर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं, पूछ भी रहे हैं आप कब जा रहे हो बाहर, हमारी टर्न अब थोड़ी देर बाद आएगी। <laughs> अच्छा ये जो है, ये जो फटे हैं ये cake doughnut की निशानी है, तो ये मत समझिएगा कि ये तो फट गए। एक तरफ स्मूथ होगा और एक तरफ ये होगा। चलो अब दूसरा डाल देते हैं।
शुरू के 1 मिनट बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, 1-1.5 मिनट तक। देखिए हल्का हल्का गोल्डन हो गया है। अब इसको हम थोड़ा हिला जुला सकते हैं। चले अब पलटते हैं। देखिए कितने खूबसूरत खूबसूरत लग रहे हैं हमारे डोनट्स। देखिए कितना खूबसूरत गोल्डन कलर हो गया है। चूल्हे को करते हैं बंद और इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं। अगर आप चाहें तो आपके पास अगर वो कोई जाली वाला स्टैंड हो या रैक हो उस पर भी निकाल सकते हैं और इस तरह भी निकाल सकते हैं। तो बस हमारा ग्लेज रेडी है। इसके ठंडे होने पे मिलते हैं तकरीबन 10-12 मिनट में। देखिए 15 मिनट हो गई है और डोनट हमारे बिल्कुल ठंडे हो गए हैं। तब हम क्या करेंगे कि ये अपनी ग्लेज खोल के देखेंगे और उसको एक दफ़ा चेक कर लेंगे कि अगर सपोज़ जो हमने बनाया था वही है, टेक्सचर गाढ़ा गाढ़ा ही है तो बस सही है। अदरवाइज़ अगर आपको महसूस हो कि थोड़ा सा डालना है तो एक आध बूंद दूध डाल के और हिला लें आप। चलें, तो ये मुझे सही लग रही है। तो अब हम इसको डिप करते हैं। तो देखिए जैसे मैंने सारी फटी हुई साइड जो है वो ऊपर रखी हुई है, तो अब ग्लेज करने के लिए हम सारा नीचे वाला पोर्शन को यूज़ करेंगे। तो ये जैसे इस तरह से डिप करेंगे, थोड़ा सा हिलाएंगे, ये देखें इस तरह से, तो ये अच्छा सा हो गया। अब इसको हम रखते जाएंगे यहाँ। सेम इसी तरह दूसरा करेंगे। बस ये डाल के देखा जाए तो हमें ये घुमाना है, देखें कैसे ऐसा। चलें, तो अब ये ब्राउन को यहाँ रखते हैं। तो चलें अब पिंक की टर्न I है, दूसरा भी ले लेते हैं। चलें अब हम ऐसा करते हैं कुछ स्प्रिंकल्स कर देते हैं, इससे क्या अच्छा लगेगा। अगर आपके पास हो तो आप करें, थोड़ा डेकोरेटिव लगेगा। ये देखें इस तरह से, कोई भी कलर आपको पसंद हो वो कर दें। ये देखें कितने खूबसूरत लग रहे हैं। ये ऐसा लग रहा है मीठे मीठे कलरफुल मेरे ruby ka kitchen के व्यूवर्स आप लोग, जो कि मेरी ज़िंदगी में खूबसूरती भी पैदा कर रहे हैं, रंग भी शामिल कर रहे हैं और मीठे मीठे हैं।
तो चले White वाले को खोल लेते हैं। ये देखिए इस तरह। चले अब इस पर स्प्रिंकल करते हैं और एक पे कलर कर देते हैं। ये जब हम ताज़ा ताज़ा करेंगे ना, जब ही करना है ताकि वो चिपक जाए अच्छे से। गीला गीला होना जब ही स्प्रिंकल कर देना है। और स्प्रिंकल इजीली मार्केट में मिल जाते हैं, लेकिन इन केस अगर आपको ना मिले तो आप मुझे बताइएगा, हम मिलके बनाएंगे। अच्छा, अब चॉकलेट को हम डेकोरेट करेंगे। देखिए हमारे पास ये जो ग्लेज रखा हुआ था ना White वाला, ये थोड़ा सा हमने ले लिया प्याली में और इसको थोड़ा सा डाइल्यूट कर दिया। मैं बताऊंगी कितना करना है। ये कुछ बूंदे डाल के और इसको हिलाएंगे और देखेंगे कंसिस्टेंसी हमें ये देखिए इस तरह की चाहिए। तो चलें अब मैं यहाँ एक स्पून है वो ले लेती हूँ और उसके साथ ड्रिज़ल करते हैं हल्का हल्का। अब आपकी मर्ज़ी है, आपको जो डिज़ाइन बनाना है बना ले। ये मैंने चेकर बना दिया। तो बस ये देखें, ये हमारे कम्प्लीटली ड्राई हो गए हैं, क्योंकि शुगर है ना वो तो सेट हो ही जाएगा। जो अभी लास्ट हमने ड्रिजल किया ना उसको बस 1-2 मिनट देते हैं और डिश आउट करते हैं। और ये हमने प्लेन इसलिए रखा है कि शफ़ी को बहुत पसंद है, प्लेन भी खाए जा सकते हैं क्योंकि हमने उसमें शुगर तो डाली ही थी ना, तो प्लेन भी खा सकते हैं। तो चले सजाते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, चॉकलेट वाला रख लेते हैं, फिर ये प्लेन वाला रखते हैं। किस किस के मुंह में पानी आ रहा है बताएं। रेडी।
हाय व्यूअर्स, आपने देखा है कैसे ये झटपट डोनट्स बन गए हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, तो चले ट्राई करते हैं।
अरे अरे अरे, क्या मतलब <laughs> एंड he नहीं हुआ और देखिए ट्राई करनी है। तो Zoey का कौन सा फेवरेट है?
ये मेरा फेवरेट है।
ये क्या होता है?
ये चॉकलेट White वाला, वो स्प्रिंकल के साथ नहीं।
हाँ हाँ, स्प्रिंकल के साथ किसको पसंद है?
स्प्रिंकल के साथ मम्मा तो पसंद है,
और
और ये ब्राउन वाला दादा जान तो पसंद है, ये ने प्लेन,
ये ने प्लेन। अच्छा,
और
White वाला।
ये White वाला जिसके पास चॉकलेट स्प्रिंकल्स है उस वो डैडी तो पसंद है। ये पिंक वाला दानी तो पसंद है।
ओ हाँ, 2 है।
इवन अगर टू है,
<laughs> तो चले अब ट्राई करते हैं।
और ये तुम लोग का फेवरेट होगा, ये व्यूअर, हाँ
हाँ, ये White वाला कलरफुल वाला किसका है? व्यूअर्स का।
ये भी कलरफुल है और ये व्यूअर्स का है।
ओ <laughs> तो चलो भाई ट्राई करो, बताओ दानी को।
एटलीस्ट ये स्प्रिंकल्स है।
<laughs> चलो ट्राई करो, अब बताओ कैसा है।
मजेदार।
<laughs> चलो तो फिर Zoey को और खाना है? हाँ हाँ, चलो तो खाए खाए Zoey.
हाँ
चलो अब मैं भी ट्राई करती हूँ और आप लोग को बताती हूँ कि लग कैसा रहा है। आप लोग इतने सारे यहाँ मौजूद है, कलरफुल, मीठे मीठे। अब मैं ये सोच रही हूँ कि एक हाथ में जो है डोनट है, दूसरे हाथ में वेट है। मैं सोच रही हूँ वेट को लूज करूँ कि डोनट को लूज करूँ? आपको क्या लगता है? मेरे ख्याल में यहाँ तक मैं डोनट को लूज नहीं कर सकती। <laughs> खा लेती हूँ। देखिए कैसा टेक्सचर है, जबरदस्त है, खतरनाक है। Zoey को तो पूछने की ज़रूरत नहीं है, Zoey के तो पेट में आधा तो चला गया है। Zoey कैसा है?
मजेदार।
<laughs> बेबीज, सब बेबीज को क्या कहना है? आप लोग बनाएं, खाएं,
आप लोग बनाए और खाए।
<laughs> मजे करें और मजे करवाएं। चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर लौट के आऊंगी सिंपल फन और मज़ेदार रेसिपी के साथ। लव you all, bye, अल्लाह हाफिज।
बाय, अल्लाह हाफिज़।
<laughs> अल्लाह हाफिज।